बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी खास पेशकश नदियां आई राम द्वारे में। Ayodhya में दुनिया के सात महाद्वीपों के एक सौ पचपन देशों की पवित्र नदियों के जल से Ram Mandir का जलाभिषेक किया गया। इस कार्यक्रम में चालीस से ज्यादा देशों के प्रवासी भारतीयों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। जय श्रीराम के नारों के बीच अनेक देशों के राजदूत और राजनयिक भी इस भव्य कार्यक्रम में मौजूद रहे। इसमें Fiji, Mongolia, Denmark, Bhutan, Romania, Haiti, Greece, Comoros, इसके अलावा कर्बे वर्डे, मोंटीनाग्रो, टुवाल समेत कई अलग अलग देशों के जो जल हैं वो लाए गए। अलग अलग देशों के राजनयिक मौजूद रहे। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के इस ऐतिहासिक जलाभिषेक कार्यक्रम में जिन्होंने हिस्सा लिया। भूटान, सूरीनाम, फिजी, श्रीलंका और कंबोडिया के वर्तमान राष्ट्राध्यक्षों ने इस मौके पर अपने शुभकामना संदेश डॉक्टर जॉली को भेजे। कार्यक्रम का विधिवत उद्घाटन पूरे मंत्रोच्चारण के साथ किया गया। जिन पवित्र नदियों के जल से जलाभिषेक किया गया उनमें प्रमुख है उज्बेकिस्तान की चिरचिक नदी, तजाकिस्तान की वक्ष नदी, यूक्रेन की डेनिस्टर नदी, रूस की वोल्गा नदी, मॉरिशस की गंगा तालाब, पाकिस्तान की रावी नदी। हिंद महासागर भी जलाभिषेक के लिए जाया गया था। हिंद महासागर से भी जो जल है वो जलाभिषेक के लिए लाया गया था। और आज जो नजारा था वो अपने आप में बेहद खास था, देखने लायक था। कैसे पूरी Ayodhya नगरी पूरी राम में नजर आई, भक्ति में डूबी नजर आई, वो तस्वीरें बेहद खास थी। आगे उन तस्वीरों को भी आपको दिखाएंगे किन अलग अलग देशों से ये जल लाया गया था, कौन कौन इस दौरान इस मौके पर मौजूद था, ये फिलहाल हम आपको ग्राफिक्स के जरिए बता रहे हैं। एक सौ पचपन देशों से जल लाया गया, महाद्वीपों से जल लाया गया और कलश बाकायदा सभी तैयार किए गए थे। उन कलश के ऊपर जो जिस देश का वो जल था, जिस नदी का वो जल था, उन नदियों के नाम लिखे हुए थे, साथ ही साथ उन देशों के नाम लिखे हुए थे, साथ ही साथ झंडे भी वहां उस उस कलश पर बनाए गए थे, तस्वीरें झंडों की भी लगाई गई थी। और वो नजारा अपने आप में बेहद खास था जब जलाभिषेक यहां पर किया गया। आपको याद होगी वो तारीख भी, साल दो हज़ार बीस की पांच अगस्त, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नींव रखी थी Ram Mandir की। चांदी की ईंट से नींव रखी गई थी पीएम मोदी की तरफ से, और तभी से उसके बाद से ही बताया जा रहा है कि जो जल लाने का कार्य है वो शुरू हो गया था। साल दो हज़ार बीस से ये पूरा काम चल रहा था और आज एक सौ पचपन देशों के जल से जलाभिषेक किया गया।
हम इस वक्त Ayodhya में लता मंगेशकर चौराहे पर मौजूद हैं, जहां ये वीणा, खूबसूरत वीणा आप देख सकते हैं कैसे उनकी याद में लगाई गई थी। एक बड़ी बात यह है कि आज यहाँ पर Ayodhya में एक सौ छप्पन देशों से, एक सौ छप्पन देशों की नदियों से पानी लाकर भगवान राम का अभी कुछ देर पहले जलाभिषेक किया गया। हमने वहां की भी तस्वीरें दिखाई। अब हम यहाँ Ayodhya के लोगों से बात करेंगे। कैसा महसूस हो रहा है आपको? श्री राम जो सबके हैं, जो अलौकिक हैं, अवतरित हुए हैं और सबके दिलों में हैं, लेकिन आज एक सौ छप्पन देशों के वाकई पानी लाकर उनका जलाभिषेक किया गया।
सर बहुत अच्छा लग रहा है। हम सभी लोग से गुजारिश करेंगे, भगवान सबके हैं और सब लोग इसकी श्रद्धा पूर्वक इसका वो करें और भव्य Ram Mandir बनेगा तो इसके बारे में सब लोग यहाँ आए, दर्शन करें और Ayodhya धाम को राम के प्रति समर्पित करें। जय श्रीराम।
बिल्कुल, जय श्रीराम के नारे आप सुनेंगे। आज एक सौ छप्पन देशों से पानी लाकर, मतलब जल लाकर के नदियों का, आज कुछ देर पहले अभी प्रभु श्रीराम का जलाभिषेक किया गया और बहुत बड़ी तादाद में बाहर से विदेशी डिप्लोमेट्स आए इस दृश्य को देखने। कैसा महसूस करते हैं आप लोग, सुन के कैसा लगता है?
बहुत अच्छा लगता है। हमें सौभाग्य से हिंदू धर्म मिला, बहुत अच्छा गर्व से सीने मतलब जा कहीं जाकर मतलब अगर कहें कि हम इंडियन हैं तो बहुत गर्व महसूस होता है कि, कि, कि हमें बहुत अच्छा देश मिला। सो बस।
बिल्कुल, जय श्रीराम के नारे लोग लगा रहे हैं, जय श्रीराम का उद्घोष हम सुन रहे हैं। और यहाँ पर भी माहौल बहुत अलग है। आ, कई सारे लोग यहाँ पर दर्शन करने के लिए आए हैं। यहाँ पे देखिए टूरिस्ट, आपको भी जैसे मैंने बताया कि आज कई सारे डिप्लोमेट्स कई देशों से आए हुए हैं। आप लोग तो खैर यहाँ दर्शन करने आए हैं, लेकिन हम लोग सुबह से यही कवर कर रहे हैं कि लोग जल लोटे में पानी भरकर पूरी दुनिया से एक सौ छप्पन देशों से लेकर अंटार्कटिका, जिम्नीजिया, अजरबैजान जैसे देशों से पानी आया है।
तो बहुत अच्छा लग रहा है, हमारे सनातन धर्म को बढ़ाया जा रहा है, हर देश में पहुंचाया जा रहा है।
जैसे हम लोग कहते थे श्रीराम सबके हैं, तो वो महसूस हो रहा है श्रीराम सबके हैं, सब तक जा रहा है।
सर बहुत अच्छा लग रहा है,
जी जी जी।
हा?
बहुत अच्छा लग रहा है। और लोगों से गुजारिश है कि भव्य मंदिर बनने के पहले और बाद में आके यहाँ दर्शन करें और इसका आनंद उठाएं यहाँ पे।
बिल्कुल, लोग आनंद उठा रहे हैं, लोग आनंद उठाएंगे भी। और ये भीड़, ये जो इस वक्त यहाँ पे जो तस्वीरें हैं वो इस बात की बिल्कुल बानगी हैं कि यहाँ पर कभी भी श्रद्धालुओं के आने का तांता हमेशा से लगता रहता है। और अब जब भव्य श्री Ram Mandir बन रहा है और उस दौरान ये एक बड़ा कार्यक्रम रखा गया जहाँ एक सौ छप्पन देशों के जल से प्रभु श्री राम का जलाभिषेक कराया गया। कैमरामैन गौरव के साथ अभिषेक सिंह, India News, Ayodhya.
बड़ी संख्या में जल लेकर प्रवासी भारतीय भी यहां पहुंचे और प्रवासी भारतीयों से खास बातचीत की ज्योति जायसवाल ने, आपको सुनाते हैं।
तो छप्पन देश से जो जल आए थे उसकी चर्चाएं थी, वो वो जल अब भगवान रामलला के राम जन्मभूमि पथ से रामलला के जलाभिषेक के लिए वो वो शोभा यात्रा निकल चुकी है। हमारे साथ कुछ लोग हैं, हम कहाँ से आई हैं और कहाँ का जल है आपके हाथ में?
ये काबो वर्दे का जल है। हम लोग वैसे दिल्ली से आए हैं। हाँ, बहुत बहुत अच्छा लग नहीं, Ayodhya पहले नहीं आई, ये अभी का सौभाग्य है और बहुत अच्छा लग रहा है।
दिल्ली से आई हुई। कैसा लग रहा है भगवान रामलला के? इससे पहले भी आई थी? आ, हमारे साथ और भी लोग हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। हम रात रामपथ पर मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो लोग जल लेकर आए थे वो इसी मार्ग से भगवान रामलला के जलाभिषेक के लिए जा रहे हैं। सर कहाँ से आए हैं?
मैं जय किशन गुप्ता दिल्ली से आया हूँ।
सर, कहाँ का जल है आपका?
भूटान देश का मेरे पास जल है। पवित्र नगरी Ayodhya में श्री ram mandir के मंदिर के लिए मैं जलाभिषेक के लिए आया हूँ और हम बहुत बढ़िया लग रहा है।
कैसा लग रहा है सर?
मेरा जन्म एक तरह से सफल हो गया है यहाँ पवित्र मंदिर के निर्माण के लिए।
कह रहे हैं कि जलाभिषेक के लिए आए थे, भूटान से जल लेकर आए हैं, आप भी उनके साथ में हैं, कैसा लग रहा है, ये किस तरह से आपको देख रही है इस नज़ारे को?
हम तो अपने जैसे हमारे पूर्वज हैं, जितने भी हैं हमारे खानदान, हम यहाँ पे आ गए हैं तो हमारा लग रहा है कि पूरे खानदान हमारा उद्धार हो गया है और मैं तीर्थ तीर्थ हो गई। अब मेरे को जीवन में कभी मौत आए कुछ है तो मेरे को कोई कमी नहीं महसूस होगी।
आप जल लेके आई हैं, किस तरह से उस जल को एकत्रित किया आपने और यहाँ तक पहुंची?
हमारे जोन जी हैं वो जल एकत्रित किए हैं पचपन देश से, एक सौ पचपन देश से, और सबका इकट्ठा होके अभी पूजा पाठ होके फिर अभिषेक के लिए हम लोग निकले हैं। अब यहाँ पे सब जमा होंगे और फिर जाके हम लोग अभिषेक करेंगे।
आ, तो आ, ये आ, जो राम आ, रामलला के जलाभिषेक के लिए जो लोग जल लेकर आए थे, कोई भूटान से लेके आया है, कोई ईरान से लेके आया है, आ, सभी लोग राम जन्मभूमि पथ से भगवान रामलला के जलाभिषेक के लिए आ, जा रहे हैं। यहीं पे आ, सभी लोग लगभग एकत्रित हो रहे हैं और यहाँ से ही भगवान रामलला के जलाभिषेक के लिए निकलेंगे। India News के लिए ज्योति जायसवाल, Ayodhya.
और चलिए अब बात करते हैं Ram Mandir के भव्य निर्माण की। पांच अगस्त दो हज़ार बीस को पीएम मोदी ने Ram Mandir की आधारशिला रखी थी। उसके बाद Ram Mandir का काम तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। करीब अस्सी फीसद काम पूरा हो चुका है। आप भी देखिए भगवान श्रीराम के भव्य मंदिर के निर्माण की झलक।
पांच अगस्त दो हज़ार बीस को शिलान्यास, भव्य Ram Mandir का तेजी से निर्माण, जल्द भवन में रामलला होंगे विराजमान, करोड़ों भक्तों का सपना होगा साकार। ये झलक है भगवान श्री राम के उस मंदिर की जो जल्द पूरी भव्यता के साथ बनकर तैयार हो जाएगा। रामलला टेंट से निकलकर भव्य मंदिर में विराजमान होंगे और इसके साथ ही पूरा होगा करोड़ों भक्तों का सपना। आस्था की नगरी Ayodhya में Ram Mandir निर्माण का काम तेजी से चल रहा है। ग्राउंड फ्लोर का अस्सी फीसदी काम पूरा होने के बाद अब उसकी छत बनाई जा रही है। तस्वीरें आपके सामने हैं। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने रामलला के दिव्य मंदिर की नई तस्वीरें जारी की हैं। इन तस्वीरों से अंदाजा लगाया जा सकता है कि मंदिर का स्वरूप कितना वैभवशाली और दिव्य होगा। तस्वीरों के साथ लिखा गया है, कोटि कोटि राम भक्तों द्वारा शताब्दियों तक किए गए अनवरत संघर्ष की परिणति के रूप में भगवान श्री राम लला का दिव्य मंदिर अब आकार लेता दिख रहा है। जय श्री राम।
दरअसल पांच अगस्त दो हज़ार बीस को पांच सौ साल से जिन लम्हों का इंतजार था, वो लम्हा अवध नगरी में पूरा हुआ था। Ayodhya में पीएम मोदी ने राम जन्मभूमि मंदिर का भूमि पूजन किया और करोड़ों राम भक्तों का सपना साकार हो गया। बेहद ही शुभ मुहूर्त में Ram Mandir का भूमि पूजन किया गया था। पीएम मोदी ने राम जन्मभूमि मंदिर की नींव में नौ शिलाएं रखी। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा था कि बरसों से टाट और टेंट के नीचे रह रहे हमारे रामलला के लिए अब एक भव्य मंदिर का निर्माण होगा।
से टाट और टेंट के नीचे रहे हमारे रामलला के लिए अब एक भव्य मंदिर का निर्माण होगा। टूटना और फिर उठ खड़ा होना, सदियों से चल रहे इस व्यतिक्रम से राम जन्मभूमि आज मुक्त हुई है।
Ram Mandir का निर्माण का काम युद्ध लेवल पर चल रहा है। बड़ी तादाद में कारीगर लगे हुए हैं। यहाँ कर्मचारी तीन शिफ्ट में काम कर रहे हैं। लखनऊ Ayodhya हाईवे को जोड़ने के लिए श्री राम पथ का निर्माण हो रहा है। मंदिर का अस्सी फीसदी निर्माण पूरा कर लिया गया है। सीएम yogi खुद मंदिर निर्माण को लेकर पूरी तरह समर्पित हैं। उन्नीस मार्च को ही सीएम yogi आदित्यनाथ ने Ayodhya में चल रहे भव्य Ram Mandir के काम का जायजा लिया था। इसी साल जनवरी में सीएम yogi आदित्यनाथ ने Ram Mandir की तारीख का ऐलान भी किया था। सीएम yogi ने कहा था कि दिसंबर दो हज़ार तेईस में Ayodhya के Ram Mandir का निर्माण कार्य संपन्न हो जाएगा।
Ayodhya में भगवान राम के भव्य मंदिर के निर्माण का कार्य भी आज अंतिम चरणों में चल रहा है। दो हज़ार तेईस के दिसंबर मास में Ayodhya में भगवान राम का भव्य मंदिर का निर्माण कार्य संपन्न हो चुका होगा। भाइयों बहनों, यह भारत का राष्ट्र मंदिर है जिसमें समाज के हर एक तबके को भरपूर सम्मान मिलेगा।
गृह मंत्री अमित शाह ने भी एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को Ram Mandir के तैयार होने की घोषणा की थी। अमित शाह ने त्रिपुरा में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा था कि एक जनवरी को Ram Mandir बनकर तैयार हो जाएगा।
राहुल बाबा हर रोज पूछते थे, मंदिर वही बनाएंगे, तिथि नहीं बताएंगे। और राहुल बाबा कान खोलकर सुन लो, और सब रूम वालों आप भी टिकट करा लो। एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को Ayodhya में गगनचुंबी Ram Mandir वहां पर आपको तैयार मिलेगा।
रामलला के दर्शन के लिए लाखों करोड़ों भक्त नंगे पैर मंदिर तक जाया करेंगे। राम भक्तों को कोई परेशानी न हो, इसलिए सरकार खास सड़कें भी बनवा रही है। यहाँ ऐसी सड़कें बनवाई जा रही हैं कि चाहे कितनी भी गर्मी हो, लेकिन उस पर चलने वालों के पैर नहीं जलेंगे। अनुमान लगाया जा रहा है कि Ayodhya में जब Ram Mandir बन जाएगा तो रोजाना एक लाख श्रद्धालु Ram Mandir में दर्शन करेंगे। साल दो हज़ार सैंतालीस तक दस करोड़ लोग सालाना Ayodhya पहुंचेंगे। Bureau report, India news.
और अब बात मोदी के राम की। Ayodhya में Ram Mandir शिलान्यास के दौरान पीएम मोदी ने बताया था कि कैसे राम सबके हैं, उनकी शासन नीति कैसे आज भी सभी के लिए प्रेरणा स्रोत है। देखिए मोदी के राम पर एक खास रिपोर्ट।
Ayodhya में shriram का मंदिर महज एक मंदिर नहीं है, हमारी संस्कृति का आधुनिक प्रतीक है, हमारी शाश्वत आस्था का, राष्ट्रीय भावना का, और ये मंदिर करोड़ों करोड़ लोगों की सामूहिक संकल्प शक्ति का भी प्रतीक है। पांच अगस्त दो हज़ार बीस को प्रधानमंत्री मोदी ने Ayodhya में Ram Mandir की आधारशिला रखी थी। इस मौके पर उन्होंने कहा था कि ये मंदिर आने वाली पीढ़ियों को आस्था, श्रद्धा और संकल्प की प्रेरणा देता रहेगा।
मंदिर के निर्माण की ये प्रक्रिया राष्ट्र को जोड़ने का उपक्रम है। ये महोत्सव है विश्वास को विद्यमान से जोड़ने का, नर को नारायण से जोड़ने का, लोक को आस्था से जोड़ने का, वर्तमान को अतीत से जोड़ने का और स्व को संस्कार से जोड़ने का।
पीएम मोदी ने बताया कि प्रभु shriram के शासन से हम प्रेरणा लेकर अपने जीवन को उत्कृष्ट बना सकते हैं। प्रभु shriram हम सबके प्रेरणा स्रोत हैं।
श्री रामचंद्र को तेज में सूर्य के समान, क्षमा में पृथ्वी के तुल्य, बुद्धि में बृहस्पति के सदस्य और यश में इंद्र के समान माना गया है। shriram का चरित्र सबसे अधिक जिस केंद्र बिंदु पर घूमता है वो है सत्य पर अड़िग रहना।
इसलिए ही shriram संपूर्ण है, इसलिए ही वो हजारों वर्षों से भारत के लिए प्रकाश स्तंभ बने हुए हैं। shriram ने सामाजिक समरसता को अपने शासन की आधारशिला बनाया था।
इतना ही नहीं, दुनिया भर में राम किसी न किसी रूप में रचे बसे हैं। राम किसी एक के नहीं, वो सबके हैं।
राम सबके हैं, राम सब में है। साथियों, मुझे विश्वास है कि shriram के नाम की तरह ही Ayodhya में बनने वाला भव्य Ram Mandir भारतीय संस्कृति की समृद्ध विरासत का द्योतक होगा। मुझे विश्वास है कि यहां निर्मित होने वाला Ram Mandir अनंत काल तक पूरी मानवता को प्रेरणा देगा। इसलिए हमें यह भी सुनिश्चित करना है कि भगवान श्री राम का संदेश, Ram Mandir का संदेश, हमारी हजारों सालों की परंपरा का संदेश कैसे पूरे विश्व तक निरंतर पहुंचे।
पीएम मोदी ने इस बात पर भी जोर दिया कि कैसे प्रभु श्री राम से प्रेरणा लेकर हम गरीबों का कल्याण कर सकते हैं, कैसे बुजुर्गों और बच्चों की रक्षा कर सकते हैं, नारी का सम्मान कर सकते हैं।
साथियों, हमारे यहां शास्त्रों में कहा गया है, न राम सदस्य राजा पृथ्व्याम नीतिवान अभूत, यानी कि पूरी पृथ्वी पर shriram के जैसा नीतिवान शासक कभी हुआ ही नहीं। shriram की शिक्षा है, नहीं दरिद्र को दुखी न दीना, कोई भी दुखी न हो, गरीब न हो। shriram का सामाजिक संदेश है, पहुष्ट नर नारी कह समाज उत्सव शोभित, नर नारी सभी समान रूप से सुखी हो, भेदभाव नहीं। shriram का निर्देश है, कच्चित ते दयती है सर्वे है कृषि गोरक्ष जीविना, किसान पशुपालक सभी हमेशा खुश रहे।
तो कुछ ऐसे हैं प्रभु श्री राम। करोड़ों लोगों की आस्था के केंद्र प्रभु राम हैं और उनके आदर्शों पर चलकर सही मायने में हम श्री राम के नाम को सार्थक कर सकते हैं। Bureau report, India news.